तो मुसलमानों को पाकिस्तान भिजवा देना चाहिए।
सर्टिफिकेट के जरिए। मैं ऐसा कोई बात नहीं बोलता हूँ। मैंने क्या बताया, मैं देश का साथ हूँ। जो लोग शोषित है उनको उनका अधिकार मिलना चाहिए।
हाँ।
हिंदू स्वयं को कभी भी संगठित नहीं कर पा रहे इस तरह का भेदभावपूर्ण व्यवस्था समाज में रहने से। ये हमारे सारे जंजाल का जड़ है, इसको खत्म कर देना बहुत जरूरी होना।
कि जाति जाति व्यवस्था से किसको फ़ायदा हो रहा है?
वो मेरे को देखने की जरूरत नहीं किसको फायदा हो रहा, आप सभी को मालूम है, लेकिन मैं गलत सब नहीं, ये कुछ भी डरने की बात नहीं है।
नहीं तो आप बोलिए, आप डरते हैं।
सरकार को इस बात के ऊपर जरूर ध्यान देना चाहिए कि आठ घंटा काम का जगह में इन लोगों को क्यों बारह घंटा काम कराया जा रहा है।
नमस्कार, मैं शिखा अभी दिल्ली के JANTAR MANTAR पे मौजूद हूँ। आपने सुना होगा कि JANTAR MANTAR धरने का जगह लोग अपनी अपनी मांगे लेके यहाँ पे आते हैं। अभी लगातार पहलवान यहाँ प्रदर्शन कर रहे थे, मणिपुर से लोग आए, तमाम लोग, किसान, जवान, सब लोग यहाँ पे धरना देने के लिए आते हैं। लेकिन अभी मेरे साथ एक व्यक्ति हैं, हम इनसे बात करेंगे कि आप यहाँ क्यों आए, आपकी क्या मांगे। और आप लोग अगर पोस्टर पे देखेंगे तो एक तरफ स्वामी दयानंद सरस्वती जी हैं और दूसरी तरफ कोई और नहीं, बाबा साहब हैं। हम इनसे पूछेंगे, एक तो सबसे पहले ये बताइए, इन दोनों की आपने पोस्टर लगाई हुई, इससे क्या संदेश देना चाहते हैं और आपकी क्या मांग है?
ये संविधान जिंदाबाद, जो हमारे को एक समानता का अधिकार देता देश में। हाँ देखिए, ये 10 सितंबर 2022 से मैं इस अभियान का शुरू किया, राष्ट्रव्यापी अभियान।
हाँ।
ये जो असमानता वाहक हिंदुस्तान में हिंदू समाज के सारे जंजाल का जड़ भेदभावपूर्ण वर्ण व्यवस्था और समाज को टुकड़ों में बांटने वाली जातिवाद जातिवाद प्रथा, ये दोनों का
हम्म। वर्ण व्यवस्था। हाँ। बैठे जाइए, बैठ जाइए। हाँ।
विरोध में मैं राष्ट्रव्यापी जनजागरण बनाने का उद्देश्य लेकर पूरा हिंदुस्तान का भ्रमण कर निकला हूँ और हर एक राज्य में, हर एक प्रांत में जाकर मैं अनशन कर रहा हूँ, मैं भूख हड़ताल कर रहा हूँ। मैंने अभी तक घर को वापस नहीं गया। मेरा मांग है केंद्रीय सरकार के पास कि जो शोषित समाज है, जिनको रिजर्वेशन दिया गया ऑलरेडी, उनको सर्टिफिकेट के जरिए हर एक परिवार को यथार्थ रूप से चिन्हित करने के बाद संसद में एक बिल पास करके इस भेदभावपूर्ण वर्ण व्यवस्था और समाज के टुकड़ों में बांटने वाले जातिवाद व्यवस्था को खत्म कर दिया जाए।
आपकी क्या जाति है?
मैं जाति में <laughs> ऐसा हम बात जात पात का बात ही नहीं करता हूँ।
नहीं, आपने रिजर्वेशन की बात कही तो आप अपनी जाति बताइए, ओबीसी में है, scst में?
फिर मैडम, समाज ने समाज ने जो मेरे को परिचय दिया उसमें मेरे को राजपूत बोलता, क्षत्रिय बोलता।
हाँ। अच्छा।
मैं सिंह हूँ, बंगाल में पैदा हुआ हूँ, इसलिए सिंह हो बोलता।
और ऐसे सिंह।
हम्म। तो आप बंगाल से आए हैं और आप राजपूत समाज से हैं, जनरल।
लेकिन
तो कुछ लोग
राजपूत बोलता, क्षत्रिय भी बोलता, एक एक राज्य में अलग अलग बोलता।
हाँ तो कुछ लोग कहते हैं कि कुछ लोग कहते हैं जैसे जनरल कैटेगरी के लोग हैं वो तो इसके खिलाफ हैं, एस सी एस टी के खिलाफ हैं, बोलते हैं रिजर्वेशन लेके हमारा सारा चीज़ हड़प लिया।
मैं देश के साथ हूँ, मैं किसी, मैंने क्या बताया, मैं देश का साथ हूँ।
हम्म। नहीं, रिजर्वेशन सही है।
अब जो लोग देखिए, मैं अन्याय नहीं देख सकता हूँ, जो लोग शोषित है उनको उनका अधिकार मिलना चाहिए।
हाँ। हम्म।
ये जो समाज रूपी माँ है, समाज रूपी माँ ने क्या कर दिया, एक श्रेणी के बच्चे को भरपूर अपने छाती का दूध पिलाया और कुमंत समाज को कुमंत्रणा देने वाले जो दूसरे श्रेणियों के बच्चे लोग हैं उनको अपने छाती का दूध नहीं पिलाया, जिससे क्या हो गया, एक श्रेणी का बच्चे को, मैंने वही बता रहा हूं, समाज रूपी माँ, समाज रूपी माँ ने, अर्थात अर्थात शिक्षा से,
हम्म। हाँ। तो किसने किया ये सब? समाज सीधे एक कोई कैटेगरी को बोलिए ना, जनरल कैटेगरी ने शोषित वंचित के साथ बहुत गलत किया।
वही बात में आऊं तो क्या हो गया, जो इनको दूध नहीं पिलाया, जिस दूध पिलाया उनका बुद्धि का अच्छा विकास हुआ, जो 90 परसेंट लाने में सक्षम है।
हाँ।
दूध का अर्थ है शिक्षा। और एक श्रेणी को दूध नहीं पिलाया जो जिसका बुद्धि का विकास नहीं हुआ, जिसके लिए 40 परसेंट लाता।
नहीं तो केंद्र सरकार तो हाँ हाँ।
इसीलिए जो जिसका बुद्धि का विकास नहीं हुआ वो तो इसी समाज का बच्चा है। अब सरकार को, सरकार रूपी ये समाज रूपी माँ को क्या करने पड़ेंगे, दोनों बच्चे को वहन करने पड़ेंगे। इनको वहन करने की जरूरत नहीं है क्योंकि इनको तो सभी सुविधा मिली हुई है कि ये तो विकास हो गया, लेकिन इनका विकास नहीं हुआ। और जब तक इनका बुद्धि का विकास नहीं हो जाता तब तक समझो संरक्षण के रूप में इनका बोझ वहन करने ही पड़ेगा समाज रूपी माँ को, सरकार को, हमारे देश को।
मतलब ये रिजर्वेशन के रिजर्वेशन के ये सपोर्ट में है, क्षत्रिय समाज है इनका, यानी कि जनरल कैटेगरी राजपूत से आते हैं। इन्होंने बाबा साहब का
हम संरक्षण के समर्थन नहीं बोल रहा हूं, मैं बोल रहा हूं शोषित लोग जो है उनके समर्थन में।
शोषित
आप शोषित है तो उनको संरक्षण देना ही पड़ेगा। मेरा अगर दो बच्चा रहे, एक अच्छा मजबूत हो और एक लंगड़ा पूना हो, किसी को आप फेंक सकता क्या? आपके लिए दोनों ही बच्चा है। तो शोषित को संरक्षण के रूप में तब तक,
हम्म। तो अब तो सरकार, अब तो शोषित वंचितों के लिए सरकार कर रही है ना,
तो मैं वही बात बता रहा हूं कि उनका संरक्षण तब तक देने पड़ेगा जब तक उनका विकास नहीं होता।
ये तो दे ही रही है, तो आप यहाँ पे आप यहाँ पे क्यों आए हैं?
और हाँ, मैं यहाँ पर बैठा हूं वर्ण व्यवस्था खत्म करने के लिए, जातिवाद व्यवस्था खत्म करने के लिए।
दे तो रही वर्ण व्यवस्था तो खत्म हो। अच्छा,
मैं संरक्षण के खिलाफ नहीं हूं माँ, मैं संरक्षण के खिलाफ नहीं हूं। संरक्षण अलग विषय है और वर्ण व्यवस्था और जाति व्यवस्था ये अलग विषय है।
आरक्षण। हम्म। तो क्या लग रहा है जाति व्यवस्था को सबसे ज्यादा जो सह दे रहा है, वो कौन लोग हैं?
देखिए, जो भी है उससे कुछ लेना देना नहीं है।
नहीं, आप बताइए सबसे ज्यादा किसको फायदा हो रहा है जातिवाद से?
जो लोग, मैं मैं बोल रहा हूँ जातिवाद से, देखिए जातिवाद से तो फायदा जो होता वो राजनीति करने वाले को होता, लेकिन वर्णवाद से
राजनीति करने वाले को, राजनीति दल तो बहुत सारी है, एक किसी कोई एक है जो आपकी नजर में?
समाज को टुकड़ों में बांटने वाले, मेरा बोलने मैं किसी के खिलाफ बात करना नहीं चाहता हूँ, समाज के टुकड़ों में बांट,
नहीं, आप प्रदर्शन भी करने आए, खिलाफ में भी नहीं बोलना चाह रहे हैं।
नहीं नहीं, मैं किसी के खिलाफ नहीं हूँ, मैं चाहता, मैं देखिए मैं यहाँ राजनीति करने नहीं आया हूँ, इस बात को छोड़ दीजिए।
कौन सी राजनीति पार्टी है? कौन सी राजनीति पार्टी है?
मैंने जो बता रहा हूँ असल बात है, मैं मुद्दा में आना चाहता हूँ।
नहीं, आपने अभी कहा कि राजनीति पार्टी करती है, तो कौन सी पार्टी है जिसको जातिवाद से फायदा होता है?
हो सकता मैं, हो सकता स्लिप ऑफ टांग, इस मुद्दे में मेरे को माफ कीजिए।
डर गए आप, डर गए।
नहीं डरता नहीं मैं किसी को भी, लेकिन मैं कि, ऐसा नहीं माँ, मैं डरता तो मेरे, मैं इतना बड़ा आंदोलन लेकर, इतना बड़ा आंदोलन लेकर मैं, मैं इतना बड़ा आंदोलन के कौन से कौन राज्य का घूम के आया हूँ मालूम, विश्वास करेंगे?
हाँ, डर ही गए आप। हाँ। अरे तो नहीं डरे तो अभी तो आपने राजनीति पार्टी के बारे में बोला, वो तो ठीक है, लेकिन अभी आपने राजनीति पार्टी वो सब छोड़िए, आपको लग रहा है जातिवाद को बढ़ावा कौन दे रहा है?
बंगाल से शुरू किया, उसके बाद बैंगलोर, बैंगलोर से त्रिवेंद्रम, त्रिवेंद्रम से चेन्नई, चेन्नई से पंडिचेरी, पंडिचेरी से हैदराबाद, हैदराबाद से बैंगलोर अगेन, बैंगलोर से अगेन हैदराबाद, उसके बाद बॉम्बे, उसके बाद गुजरात, उसके बाद राजस्थान, बैंगलोर, उसके बाद फिर राजस्थान, फिर राजस्थान से आया हूँ दिल्ली।
हाँ,
इतना राज्यों का अभी तक घुमा हूँ।
अब आप दिल्ली आ गए हैं तो अब आपको क्या लग रहा है कि कौन है इस जातिवाद के पीछे, वर्ण व्यवस्था के पीछे कौन लोग हैं?
मैं डरता नहीं हूँ किसी को भी, मार दिया तो दिया। हाँ, ये बात में आई है। अब ये जो लोग अस्पृश्यता व्यवस्था के समर्थन में बात किया करता था, वो लोग आज भी वर्ण व्यवस्था के समर्थन में बात करते रहता।
कौन लोग, कौन लोग?
एक श्रेणी जिन लोगों को इससे पेट चलता रहता, आप समझ ही गया।
हाँ,
आप किस नहीं, देखिए नहीं, मैं किसी भी जाति का खिलाफ नहीं हूँ, इसलिए किसी का जाति का नाम नहीं लेंगे।
कौन? ब्राह्मण को बोल रहे हैं आप? अभी आप बोल रहे हैं जातिवाद, कौन सा श्रेणी, किसको फायदा हो रहा है?
श्रेणी मैंने क्या, जो भी है, मैं किसी को खास तौर पर चिन्हित नहीं करना चाहता।
फायदा तो आपको भी हो रहा है, आपको भी किसी ने भेजा है यहाँ पे।
मैं नहीं माँ, मेरे को कोई नहीं भेजा।
हाँ?
मैं जो ये जो इसका पीछे खर्च कर रहा हूँ ना, इसका पीछे जो पैसा है ना, ये पैसा सब अपना खून पसीना का।
हाँ, CONGRESS ने भेजा है।
मेरे को ये सारी, ये सारी जो पैसा है इसका पीछे, ये सारी अपने खून पसीना का। मैंने किसी रेस्टोरेंट में काम किया हूँ, मेरे, मैं, मैंने माँ किसी जो रेस्टोरेंट में काम किया हूँ, मैंने किसी अभी बेंगलोर में रेस्टोरेंट में काम किया 45 डेज, उसमें जो पैसा मिला उसी में, उसी पैसा को लेकर राजस्थान में धरना प्रदर्शन किया, बाकी पैसा इधर खर्च कर रहा हूँ।
अच्छा अच्छा, आप बंगाल से है ना, उन्होंने ममता दीदी ने भेजा है, तो कुछ फायदा लग रहा है इस धरने से? क्या ऐसा होगा जो आपने, सुनिए सुनिए, ऐसा क्या बदलाव होना चाहिए जिससे जो आप वर्ण व्यवस्था, जाति व्यवस्था के खिलाफ जो ये मोर्चा खोल के बैठे हुए हैं, ऐसा क्या होगा जो ये सारी व्यवस्थाएं बंद हो जाएंगी?
मेरा मांग है क्योंकि हिंदू स्वयं को कभी भी संगठित नहीं कर पा रहे इस तरह का भेदभावपूर्ण व्यवस्था समाज में रहने से।
हम्म,
ये हमारे सारे जंजाल का जड़ है, इसको खत्म कर देना बहुत जरूरी, देश का, देश का हित में होगा।
कि जातियों में बदलाव हुआ है। हम्म,
हम, हमारा एक ही परिचय हो कि हम हिंदू है।
और जो मुसलमान है वो क्या करेंगे?
क्यों? वो हमारा देश में है, हमारा देश में रहेंगे। जब हमारे अपने घर के अंदर में, अपना परिवार के अंदर में शांति रहेंगे तो दूसरे आदमी भी, दूसरे परिवार भी हमारा साथ मिलजुल के रहेंगे।
हम्म, कहते हैं लोग टीवी वीवी में देखेंगे तो कहते हैं लोग लव जिहाद कर रहे हैं मुसलमान।
देखिए ये जो मतलब वो ये बात है, क्या बोलना, एक तरह का वो सभी बात से मेरे को कुछ लेना नहीं है, वो सब बेकार बात है। जो वो सभी हो भी रहा क्या नहीं हो रहा, मैं इस बारे में अभी तक
तो हिंदू सबको मानते हैं, जो एस सी एस टी दलित जो हैं उसको लोग हिंदू मानते हैं, उसको आप हिंदू मानते हैं?
जरूर हम सब समान है, कोई दलित नहीं है हमारे समाज में। ये तो एक बहाना है, इसे बना के रखा, लेकिन कोई दलित नहीं है, कोई अछूत नहीं है।
किसने बना के रखा है?
हुँ?
किसने बना के?
समाज ने बना के रखा। आज भी गांव में है, कुछ भी फायदा नहीं है।
क्यों? क्या फायदा होगा इससे?
वो सब पुराने जमाने में क्या हुआ, समाज का जरूरत पड़ने पर समाज में बहुत तरह का काम कराने की जरूरत था, शायद कुछ ऐसा होंगे उस पूरा जो जुगो जुग मतलब पौराणिक काल में, ठीक है।
कैसा जरूरत? कहते हैं दलित को नाली साफ करना चाहिए, बाथरूम साफ करना चाहिए, और जो जनरल है उसको गद्दी पे बैठना चाहिए।
हाँ, यही तो सुन, यही तो सुन रहा हूँ मैं भी, इसीलिए तो इसका खिलाफ हूँ। इस मैं रास्ते में क्यों आया हूँ, धरने में क्यों आया हूँ कि मैं भी आपके से ही सुना हूँ। बोलता समाज का एक श्रेणियों को इस दुनिया में भगवान ने इसलिए भेजा कि दूसरे श्रेणी का वो लोग सिर्फ पाव दबा सके, उनका लिए वो लोग मतलब गुलामी कर सके।
हम्म।
ये सरासर गलत है, सरासर झूठ है, ये एक तरह का अन्याय है। इसीलिए मैंने धरने में आया हूँ।
आपने देखा था दलितों के, दलितों को हांडी लटका देते थे, झाड़ू लगाते थे।
मैं भी सुना हूँ आपके साथ। हाँ माँ, ये सभी सुन के, ये सभी देख के तभी तो मैं रास्ते में आया हूँ, क्योंकि मैं अन्याय का, हमेशा अन्याय के खिलाफ हूँ।
हम्म।
अगर कल अगर वो जिसको आप ऊंचे श्रेणी बोल रहा, अगर उनके साथ भी अन्याय होगा तब भी आऊंगा।
आप तो डर रहे हैं, आप तो किसी पार्टी का नाम भी नहीं ले पा रहे हैं, आप क्या अन्याय के खिलाफ?
नहीं माँ, हम, मैं किसी पार्टी से नहीं हूँ।
अरे तो नहीं है तो आप तो ये बोल रहे हैं ना कि राजनीति दल है कोई इसके पीछे, तो आप उस राजनीति दल का नाम तो लीजिए।
मेरे को, मेरे को टिकट का भी मेरे को लालच दिया गया, लेकिन मैं किसी, किसी, हाँ, मेरे को एक, मैं ऐसा नहीं, नहीं, किसी नाम नहीं लेंगे, लेकिन जब आसनसोल में स्वतंत्र सिन्हा जी का जब ये हुआ ना, तब मेरे को उनके खिलाफ खड़ने के लिए भी मेरे को किसी ने बताया, ठीक है।
आप डर कि, किसने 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 लालच दी? हाँ, अच्छा, CONGRESS वाले।
लेकिन मैं, मैं नहीं, मैं किसी का भी नाम नहीं ले रहा हूँ, नहीं, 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 मैं, मैं क्या बोल रहा हूँ, मैं फिर वही गलत बात झूठ बोल रहा हूँ।
अच्छा, कांग्रेसी हैं आप, सरकार को बदनाम करने आए हैं।
मैंने ना किसी सरकार का नाम ले रहा हूँ, ना किसी दल का नाम ले रहा हूँ, मैं किसी राजनीतिक दल में नहीं हूँ।
अच्छा, अभी राजनीति दल आपने नहीं बोला,
मैं माँ, मैं किसी राजनीतिक दल से नहीं हूँ।
आप नहीं हो, लेकिन लेकिन अभी मैंने आपसे सवाल किया कि कौन है इसके पीछे, किसको फायदा हो रहा है, आप ये तो बताओ किसको फायदा हो रहा है,
मैं मेरे को आज भी, आज, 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 आज मैंने, मैंने दे, मैंने देश के लिए आया हूँ। मेरे को मेरा देश का फायदा, मेरा देश का फायदा होना
कि, किसको फायदा हो रहा है वर्ण व्यवस्था से, जाति व्यवस्था से किसको फायदा हो रहा है?
वो मेरे को देखने की जरूरत नहीं किसको फायदा हो रहा, आप सभी को मालूम है। लेकिन मैं गलत सब नहीं, ये कुछ भी डरने की बात नहीं है, क्योंकि हम अच्छे बात करने वाला है।
नहीं तो आप बोलिए, आप डरते हैं। को, किसको फायदा, किसको है, किसको फायदा है?
हम वो सुनिए, मेरे को मालूम आप जो सांबादिक वाले क्या करेंगे, हमारे मुंह से दो गलत सुनने की कोशिश में रहेंगे।
ऐसा गलत आप जो चीज सच।
हम गलत बोलना नहीं चाहता हूँ, हम गलत सब वही तो हमारा परिचय है।
अच्छा,
जहां भी जाता हूं आदमी इज्जत से खड़ा होकर मेरे से बात इसीलिए करता क्योंकि हमा, हमारा हमारा जो हमारा अंदर जो अच्छाई है उसी कारण हम उस अच्छाई को नहीं छोड़ेंगे।
हम भी इज्जत से ही पूछ रहे हैं आपसे।
क्योंकि मैं एक
अरे तो नहीं, लेकिन एक इंसान होने के नाते आप बताएंगे जाति व्यवस्था, वर्ण व्यवस्था जो आप खत्म करने के लिए चले हैं तो उसके पीछे कौन है?
हाँ, इसके ऊपर बात कीजिए।
उसको एक, एक कौन श्रेणी है जो उसका फायदा उठा रहा है या कौन ऐसा कर रहा है, इसके पीछे कौन है? आप ये तो बोलेंगे, इसमें भी आपको डर लग
मैं तो जरूर बोल रहा हूँ, इसमें डरने का क्या भी नहीं है, लेकिन मैं तो बोल रहा हूँ एक श्रेणी
हाँ, कौन श्रेणी?
उसी खास तौर पर किसी को चिन्हित करने की जरूरत नहीं है। जिन लोगों का इससे पेट चलता रहता है वर्ण व्यवस्था से, जिन लोगों का अपना जो स-, स-, एक संरक्षित, संरक्षित स्थान मिलकर है, जिन लोगों को इस, इससे जो, जो लोग इससे सुगंधित होते रहता उन लोगों को मैं किसी खास तौर पर किसी नाम देकर हम हमारे समाज को हम मतलब, अ, अपमान नहीं करना चाहता हूँ।
ब्राह्मण। हाँ, ब्राह्मणों। आप तो ठाकुर हैं, आप तो ठाकुर हैं, राजपूत हैं। राजाओं ने भी बहुत गलत किया दलितों के साथ।
जो गलत हुआ उसको गलत एक बार नहीं हजार बार बोलेंगे, गलत हुआ गलत हुआ, ये तो सभी आदमी मानता है।
हम्म, हम्म, चलिए, ये जो हैं, ये जो हमारे साथ थे, ये, ये व्यक्ति जो है बंगाल से आए हैं और इन्होंने वर्ण व्यवस्था को ख़त्म करने की, जाति व्यवस्था को ख़त्म करने की बात कही है।
उसमें ये करने क्या और आपका है ना,
इससे ये मोर्चा पता नहीं महाराष्ट्र महाराष्ट्र होते हुए ये यहाँ तक पहुँचे, दिल्ली तक। अब इनकी जो मांग है कि ज-, केंद्र को इस पे काम करना चाहिए। हाँ, आपने कहा केंद्र सरकार से, ये आखिरी सवाल है, केंद्र से आपकी क्या मांग है?
केंद्र सरकार में देखिए सरकार आते रहता जाते रहता, आज बीजेपी है तो कल CONGRESS आएंगे, परसों कोई और आएंगे, तरसों कुछ और आएंगे।
हम्म, CONGRESS आएंगे?
मैं क्या बोल रहा हूँ, हम-, मैं क्या बोल रहा हूँ, ये जो, कोई भी आ सकता जा सकता, क्योंकि ये देश एक अलग तरह का देश है, यहाँ वोटों के जरिए, मैंने क्या बोल रहा हूँ, ये देश जो है वोटों के जरिए में होता है, ये जनता नागरिक जो वोटर है वो इसका वो, वो, वो देखेंगे उस विषय में।
CONGRESS आएंगे? वो कह रहे हैं कि CONGRESS नहीं आएगा अब। अब तो CONGRESS देश से चला गया, अब तो आएगी तो बीजेपी ही आएगी, बीजेपी ही आएगी।
मैंने क्या बोल रहा हूँ, इसका कौन आएगा उसका विचार ज-, जनता करेंगे, हम उस बारे में बात नहीं करेंगे।
हाँ।
मैं एक समाज से भी हूँ, मैं क्या चाहता हूँ, मैं केंद्र सरकार से मेरा मांग है, केंद्र सरकार से मांग है कि जो लोग शोषित है समाज में, जिनको ये संरक्षण दिया गया, इनका जब तक विकास नहीं है तो संपूर्ण रूप से, तब तक क्या करना, इनको यथार्थ रूप से इनको चिन्हित किया जाए सर्टिफिकेट के जरिए।
हम्म, चलिए, इन्होंने रिजर्वेशन के बारे में कहा कि तो मुसलमानों को पाकिस्तान भिजवा देना चाहिए।
मैं ऐसा कोई बात नहीं बोलता हूँ, मैं किसी भी धर्म का, किसी भी जात का, किसी भी, अ, राजनीतिक दल का, किसी भी सरकार का खिलाफ मैं नहीं हूँ।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका। इन्होंने कहा कि रिजर्वेशन जब तक वो शोषित वंचित जो समाज है उसका विकास ना हो जाए पूरी तरीके से, अ, तब तक रिजर्वेशन रहना चाहिए, आरक्षण मिलना चाहिए। ये अकेले हैं फिलहाल, देखते हैं ये अकेले ये मोर्चा लेके बंगाल से शुरू किया इन्होंने ये आंदोलन और अभी दिल्ली में बैठे हुए हैं। इनका केंद्र से ये मांग है कि आरक्षण खत्म नहीं होना चाहिए। आप लोग को क्या लगता है इनकी जो मांग है, हालांकि हम सब इसी के लिए लड़ रहे हैं कि आरक्षण मिले, आरक्षण रहे।
एक बात बोल लूं, एक खास बात बोल लेंगे बीच में।
हाँ बोलिए।
देखिए, एक बात मैंने देखा, मैंने जानबूझकर ऐसी जगह में काम पे घुसा था पैसा इनकम करने के लिए, इसके खर्चे के लिए, जहां मैं देख सकूं जो आम जनता को क्या अच्छा है क्या तकलीफ है। तो जाके क्या देखा मालूम, जहां पर सरकारी तौर पर लिखा है कि आठ घंटा काम करना, मैंने पहले भी देखा आठ घंटे काम करता था, एक घंटा पहले जाता था इसलिए कि खाना पीने का टाइम होता था। वहां जाकर उनको कल भी दस हज़ार रुपये पेमेंट मिलता था, आज भी देखा उन लोगों को दस हज़ार रुपये पेमेंट मिल रहा है, ज़्यादा से ज़्यादा पाँच सौ रुपये बढ़े होंगे तो एक साढ़े नौ हज़ार से नौ हज़ार से दस हज़ार हुआ। लेकिन काम के टाइम कल था आठ घंटा, आज हो गया बारह घंटा काम के टाइम। इतना तकलीफ उठाना पड़ रहा उन लोगों को, क्योंकि उनका अंदर शिक्षा ठीक से नहीं है, ठीक है, विकास नहीं हुआ। और दो घंटा पहले भी आना पड़ता, इतना दबाव है काम का।
हाँ।
सरकार को इस बात के ऊपर जरूर ध्यान देना चाहिए कि आठ घंटा काम का जगह में इन लोगों को क्यों बारह घंटा काम कराया जा रहा।
इनकी तमाम तरह की मांगे हैं, आपने सुनी कि सबको आप लोग अगर फील्ड में काम करते हैं या फिर किसी प्राइवेट जगह पे काम करते हैं तो आपसे 10-12 घंटा काम कराया जा रहा है, तो उनके भी खिलाफ ये हैं। आपको इनकी बातें, हमारी बातचीत क्या कैसी लगी?
बारह घंटा।